आगे बरते हैं एक और बड़ी अप्रेट के साथ उमेश पाल मडर केस में अतीक परिवार की कई महिलाओं की तलाश जारी है यह हैं अतीक की पत्नी और अश्रफ की पत्नी जैनफ उर्फ रुभी इसके लवा अतीक की बेहन आयशा नूरी और अतीक की बेटी मंतशा और उनजिला की तलाश जो है आयशा नूरी और दोनों बेटियों पर गुड्डू मसलिम को पनाह देने का भी आरूब है अतीक के परिवार की 5 महिलाओं परार चल रही हैं अश्रफ की पत्नी जैनप की भी तलाश की जारी है आईशा नूरी और उनकी बेटी मनतशा की तलाश भी चल्डी है आईशा नूरी की बेटी मनतशा अतीक के बेटे असथ की मंगेतर थी और आपको एक बड़ी खबर दे दे अतीक एहमस से जुड़ी हुई अतीक ने जिन संपत्यों को कब्जा किया उसे अब मुक्त कराने के प्रयास चल रहे है कब्जा मुक्त कराने के लिए आयोग बनाने की तयारी में भी है पूरी सरकार यूपी सरकार अब एक आयोग बनाने की तयारी में है गबजा की गई संपत्यों को मुक्त कराने के लिए और जल्द इस आयोग के गठन का एलान हो सकता है अतीक एमस से सतायल लोगों की एप्लिकेशन भी ली जाएंगे किसी तरह से जमीने वापस होगी इसका तरीका क्या होगा? इस पर ये आयोग काम करेगा किस प्रोसीजर से जमीने और ये प्रॉपट्टी वापस की जाएगी इस पर आयोग काम करेगा आपको बताएं कि लोगों की काफी जमीनों को अतीक ने गबजा किया हुए था जो अब धीरे धीरे मामले सामने आ रहे हैं एक और बड़ी अपडेट अतीक से जुढ़ी हुई अतीक के करिबी बिल्डेर मुहमबद मुस्लिम ने खुला सा किया है लकनों के मुसलिम इलाकों में अतीक के नाम पर करणों की जमीनों का अवायत कारोबार किया जा रहा है ठाकुर गंज, सादत गंज, हसन गंज, दुबगगा, काकोरी, माल, मलियाबाद में पुरा सामराज्य फैला हुआ है मुहमद मुसलिम से लगातार पूस्ताच में संपत्ति को लेकर तमाम खुला से हो रहे है बहराइच में रोडवेस से लेकर दरगा इलाके तक अतीक ने कई जगों पर अपने करीबियों को बसाया है अतीक के नाम पर मुहमद मुसलिम ने 200 करोर रुपे से ज़्यादा की संपत्तियां बनाई है इधरों में शत्याकान को लेकर SIT ने अपनी जाज का दायरा बढ़ा दिया है SIT के रडार पर शेर अतीक वाट्सअप ग्रूप के 200 मिंबर्स है अतीक के बिटर हसत ने बनाया था शेर अतीक के नाम से एक वाट्सअप ग्रूप यूपी में प्रियागराज, कौशामबी और फतेपुर के करीब 200 यूवक इस वाट्सअप ग्रूप से जोड़े हुए उमेश पालत्याकांट से कुजिन पहले इस वाट्सअप ग्रूप को डिलीट कर दिया गया था उमेश पालत्याकांट से ठीक पहले ग्रूप बंध होने की भी SIT जान रहे नाम था इस वाट्सअप ग्रूप का शेर एया थी देखिया आपके 200 यूवक इस से जोड़े हुए हैं सारे इस वाट्रडार पर है SIT की अक्षे तर्तिया के शुभ अवसर पर आज गंगोत्री और यमनोत्री धाम के कपाट खुल गए गंगोत्री धाम के कपाट मुख्यमंत्री धामी की उपस्तिती में खोले गए और इस दोरान मुख्यमंत्री ने गंगोत्री धाम में विधिवत पूजा अर्चना भी की इसे पहले सियम धामी ने गंगा नदी की पूजा की भगीरती कि धारा की पूजा की सियम धामी ने यमनोत्री धाम के गाउं में भी वो पहुचे थे और यमनोत्री धाम के कपाट खोले जाने के वक्त हजार लोगों की भीड़ वहाँ पर मौझो थी शद्दालों के जैकारों से आसमान गोज उठा और इस वक्त आपकी स्क्रीन पर पांच तस्वीरे हैं और इसमें पिछले वर्ष और इस वर्ष गंगोत्री और यमनोत्री धाम की तस्वीरे हैं पिछले साल कपाट कब खुले वो आप तस्वीरों में देख सकते हैं कैसे खुले और इस साल गंगोत्री धाम के कपाट दो पहर 12 बचकर 35 मिट पर कुछ दिर पहले खुले गए उसकी तस्वीरे में हैं जबकि यह मुनोत्री धाम के कपाट 12 बचकर 41 मिट पर अभी थोड़ी मंदिर पहले खुले हैं और इस तरीके से अक्षेतर पिया शुरू हो गई है आगे बढ़ते हैं जो जैसे खबर है राम मंदिर निर्मान की तस्वीर जारी की गई है श्री राम जन्मभूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट ने अपने टूटर हैंडल से इस तस्वीर को जारी किय है आकार लेता दिखाई देर आये राम लला का भव्य मंदिर ये देखिया यही वो तस्वीर है जिसे श्री राम जन्मभूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट के आधिकारिक टूटर हैंडल से जारी किया गया है मंदिर देर्मार कारे में चतकी ढलाई का काम भी शुरू हो गया है ये इन तस्वीरों से बिल्कुल साफ है एक्स्लोजिव तस्वीरे श्रीयाम जन्मभूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट ने इसको जारी किया है देखिये कैसे आकार ले रहा है दिव्य और भव्यराम मंदिर आयोध्या में चतकी ढलाई का काम भी शुरू हो क्या है अपने लक्ष की और बढ़ता हुआ ये दिर्मार कारे में एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी